So hello everyone, welcome to my channel Commerce Notes. जैसे कि आपको पता है कि हमने cost accounting सब्जेक्ट को स्टार्ट किया था, उसकी previous year question answer series को हमने स्टार्ट किया था, जो आपको 5, 15, 16 मार्क्स में B.Com और M.Com में पूछी जाती है। तो हमने इसके थ्री चैप्टर्स कर लिए थे, फोर्थ चैप्टर हमारा चल रहा है जो कि लेबर वाला चैप्टर है। इसमें भी हमने बहुत सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको cost accounting की फुल प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी और चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट बनी है तो वो भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। और अगर आपको कोई पर्टिकुलर टॉपिक चाहिए तो आप वहाँ पर सर्च बार पर उसको लिख के बाय Commerce Notes डाल सकते हैं, तो उस पर अगर वीडियो बनी होगी तो आपको मिल जाएगी, या फिर आने वाले उसमें वीडियोस में आपको वो मिल जाएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन। इससे पहले हमने Labour Turnover क्या होता है, मीनिंग, कॉजेज, रीजंस एंड जो मेथड्स कैसे हम मेजर कर सकते हैं वो सारा का सारा कर लिया है। फिफ्टीन मार्क्स का जो क्वेश्चन बनता है, अगर वो आपने वो नहीं देखा तो इससे पहले वीडियो को वो आप देख सकते हो। अब यहाँ पे हम nature एंड सिग्निफिकेंस करेंगे Labour Turnover का, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। Explain the nature and significance of labour turnover. तो ये आपको फाइव मार्क्स में पूछ लिया जाएगा, तो आ जाए तो कैसे करना है वो देखेंगे और समझते हुए इस वीडियो में हम चलेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम देखते हैं nature ऑफ Labour Turnover क्या है। Labour Turnover होता क्या है? Rate of change in the number of employees of a concern during a defined period, कि कितना चेंज आ रहा है नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ में एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है। कुछ पॉइंट्स है जिसको हमें क्या, ये जो पॉइंट्स है ये हमें क्लैरिफाई करेंगे कि कैसा nature ऑफ Labour Turnover होता है। तो सबसे पहला, labour turnover arises due to various causes. सबसे पहले जो Labour Turnover है ना, उसका कोई एक रीज़न नहीं होता, वो हो सकता है बहुत सारे रीज़न से। सेकंड, जो कॉजेज है Labour Turnover के उसे हम क्लासीफाई कर सकते हैं टू, टू पार्ट्स में, एक होता है अवॉइडेबल और एक होता है अनअवॉइडेबल। ये दोनों हमने डिटेल में करे हुए हैं, तो आप प्रीवियस वीडियो को देख लेना। थर्ड है पॉइंट, पर्सनल रीजंस भी हो सकते हैं वर्कर के कि वो जॉब को छोड़ रहा है। फिर नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट बोला है जो Management है वो ऑल्सो डिसाइड करती है कभी कभी कि अब उसको क्या है, मतलब कि जो कुछ जैसे कि फॉर एग्जांपल वर्क कम हो गया तो अब क्या है लेबर को, मतलब वो जो अब ये कह सकते हैं ना वर्क कम है तो अब जो है जो लेबर है फिर क्या है वो अपनी जॉब छोड़ के जाते हैं, ठीक है। तो ये भी रीज़न होते हैं। तो मतलब कुछ अवॉइडेबल होते हैं, कुछ अनअवॉइडेबल होते हैं, ठीक है। फिर हाई Labour Turnover इंक्रीज होती है जो, तो वो कॉस्ट ऑफ लेबर को क्या बढ़ा देती है और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को भी क्या है बढ़ा देती है। कॉन्टिन्यूस स्टडी बहुत ही ज़रूरी होती है एनालिसिस करने के लिए कि कौन कौन से फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है हाई Labour Turnover के लिए। प्रिवेंटिव स्टेप हमें टाइमली ले लेने चाहिए, ठीक है। हमने देखा था ना रेमेडीज़ कौन कौन सी है कि सो that ये जो Labour Turnover रेट है वो कम हो जाए, तो प्रिवेंटिव स्टेप्स हमें टाइमली ले लेने चाहिए, ठीक है। तो ये था हमारा nature. अब हम देख लेते हैं सिग्निफिकेंस। तो सिग्निफिकेंस में क्या बोल रहे हैं, सिग्निफिकेंस ऑफ Labour Turnover में बोला है कि the calculation of labour turnover rate may assist the management in the following two way. तो अगर आप Labour Turnover रेट को निकालोगे तो आपको क्या है Management को हेल्प मिलती है दो वे से। कैसे? First, it assist the management in identify the various factors responsible for high labour turnover. सबसे पहले तो जब आप Labour Turnover रेट निकालते हो तो ये हेल्प करता है Management को कि Management आइडेंटिफाई कर सकती है कि कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो हाई Labour Turnover के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। फिर सेकंड है ये प्रोवाइड करती है बेसिस कि फिर आप जैसे आपको ये पता लग गया ना, अब आप क्या है प्रिवेंटिव स्टेप्स ले सकते हो कि आप क्या है कंट्रोल करोगे इस हाई Labour Turnover को, ठीक है। तो ये कुछ सिग्निफिकेंस थे और ये हमने क्या पढ़ा नेचर। नेचर को एक बार मैं दोबारा से रिवाइज करवा देती हूँ आपको। तो सबसे पहले बोला था भाई Labour Turnover के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, कुछ अवॉइडेबल होते हैं, कुछ अनअवॉइडेबल होते हैं, कुछ पर्सनल रीजन्स हो सकते हैं, ठीक है। कुछ Management जैसे है Management ही डिसाइड कर लेती है कि हाँ अब कम काम कम हो गया है, तो ये भी रीज़न हो सकता है। फिर हाई जो Labour Turnover रेट है तो ये इंक्रीज़ करता है लेबर की कॉस्ट को, ठीक है, कॉस्ट ऑफ लेबर को और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को। कंटिन्यू स्टडी करनी चाहिए हमें इसमें, सो दैट हमें पता लग जाए कौन कौन से फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है। और लास्ट हमने पढ़ा कि फिर हम टाइमली प्रिवेंटिव स्टेप्स क्या है ले सकते हैं। फिर सिग्निफिकेंस में हमने ये देखा था कि हेल्प करती है Management को कि आइडेंटिफाई कर सके कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल है इसके पीछे, एंड टाइमली फिर क्या है हम प्रिवेंटिव स्टेप्स को ले सके। ओके, सो अगर ये क्वेश्चन आ जाएगा तो आपको ऐसे ही करना है। होप आपको क्वेश्चन का आंसर समझ आया। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching this video.